नमस्कर जेसी ए आर्टी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है आज हम वर्ग पांच के गनित के पाठ गुनन खंड अर्थात फैक्टर की चर्चा करेंगे मीना की मा आज बाजार गई और बाजार से उसने चूडियां खरी दी 18 चूडियां और घर ले आई अब वो उन चूडियों को अपने वो जो सौंदरी वाला जो बक्सा होता है उसमें रखने की कोशिस कर रही थी उसने मीना से कहा कि मुझे इसमें से सजाने में दिक्कत हो रही है तुम मेरी मदद करो मीना ने कहा इसमें क्या दिक्कत है लो मैं सजा देतू हूँ और उसने उन 18 चूडियों को इस तरह से सजाना शुरू किया एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौँ, दस, ज्यार, बार, तीर, चौद, पंदर, सुल, सत्र, ये अठार उसकी मा ने कहा मेरा बॉक्स तो इतना बड़ा नहीं है ये कैसे हो सकता है, नहीं सहोगा इसको थुड़ा कम जगा में सजाना है मीना ने कहा इसमें क्या दिक्कत है, रोग कर देती हूँ और उसने ये ऐसे कर दिया ये क्या उसने किया दो-दो का ये समू बना दिया मीना ने ये चुडियों को दो-दो के समू में सजा दिया तो ये समू हो गए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ उसकी मा ने कहा, नहीं, नहीं, अभी भी ये बहुत जगा छेकरा है थोड़ा और कम जगा में इसे सजा रहा है तो बहुत कोई ठीक है, मैं कर देती हूँ फिर मीना ने क्या किया, ये तीन, ये तीन, ये तीन, ये तीन, और ये तीन तीन-तिन के समू में इसे सजा दिया तो अब कितने समू हो गए एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे उसकी माने का नहीं, नहीं और कम जगह में से मुझे सजाना है उसने का ठीक है, देखो फिर से कर देती हूँ और उसने किया ये तीन और तीन, छे ये तीन और तीन छे और ये तीन और तीन छे अब ये छे छे चुडियों का उसने समू बना दिया उसके माने कहा नहीं नहीं और थोड़े कम जगा में अब उसने क्या किया कि ये नौ चुडियां और ये नौ चुडियां नौ चुडियों का दो समू बना दिया अब मीना की माने कहा नहीं थोड़ा और कम जगा में इससे सजाओ उसने क्या क्या ये पूरा अठारा चूडियों को एक साथ रख दिया तो उस मीना ने किस तरह से सजाया मीना ने आपने देखा कि इन अठारा चूडियों को किस तरह से सजाया सबसे पहले उसने एक-एक चूडी करके सजाया यानि समू एक-एक चूडी का समू बनाया फिर दो-दो चूडी का समू बनाया फिर तीन-तीन चूडी का बनाया और फिर छे-छे चूडी का इसके बाद नौनो चूडी का और आंत में अठारह चूडियों का समूह बनाया तो ये जो समूह बनाया इसी समूह को हम बोलते हैं गुननखंड तो अठारह के गुननखंड होगे एक, दो, तीन, छे, नौ, और अठारह तो हमने देखा, किसी संख्या को जितने तरह के समूह में पूरा पूरा बाटा जा सकता है, उसे उस संख्या का गुननखंड कहते हैं अब हम एक प्रश्ण लेते हैं 36 का गुननखन निकालो यानि 36 को हम कितने तरह से ग्रूप में समूव में बाढ़ सकते हैं तो सबसे पहले हम 36 को अगर हम एक एक का समूव बाढ़ते हैं तो ये एक गुना 36 अब इस 36 में अगर हम 2-2 का समूव बनाएंगे तो ये 2-18 अब इस 36 को हम 3-3 का समूव बनाएंगे तो ये 5-12 अब इस 36 को अगर 4-4 का बनाएंगे तो ये हो जायेगा 4-9 और इस 36 को अब हम 6-6 का बनाएंगे तो यह हो गया 6 तो हम लोग देख रहे हैं कि इस 36 के गुननखंड क्या-क्या हो गये एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार, चार के बाद 6, इसके बाद 9, 12, 18 और 36 तो हम 36 को इस तरह से समुहों में बाढ़ सकते हैं यानि 36 का गुननखंड हो गया, एक, दो, तीन, चार, छे, नौ, बार, अठारा और 36 अब आप खुद से भी कुछ प्रश्णों को बना सकते हैं एक बात और धियान रखें, इसी गुननखंड को हम लोग अपवर्तक भी कहते हैं अर्थाद गुननखंड का हिंदी में दूसरा नाम अपवर्तक भी है और अंग्रेजी में इसे फैक्टर कहते हैं अब हम लोग स्चर्चा करेंगे साजा गुननखंड या समापवर्तक या कॉमन फैक्टर एक उधारन से हम इसे स्पष्ट करते हैं सबसे पहले 12 का गुननखंड हम करते हैं क्या-क्या गुननखंड होगा बारा का? एक दो तीन चार छे और बारा अब एक और लेते हैं 15 इसका गुननखंड तो इसका हो जाएगा एक दू होगा? नहीं इसका क्या होगा? इसके बाद तीन तीन के बाद चार नहीं होगा ये होगा पांच और पांच के बाद पंद्रह तो हम देख रहे हैं कि इस बारह और पंद्रह में कौम सा गुननखंड है जो साजहा है जो कौमन है अर्था जो दोनों में है तो बारह और पंद्रह का साजहा गुननखंड अर्थात समापवर्त ये क्या हो रहा है देख रहे हैं एक यहाँ भी है यहाँ भी है तो ये साजहा है एक के बाद कौन सा साजहा है एक के बाद है ये तीन दो तो नहीं है तीन इसके बाद और है नहीं तो हम देख रहे हैं बारह और पंद्रह का साजहा गुननखंड क्या हुआ यानि समापवर्त क्या हुआ एक और तीन और इसमें सबसे बड़ा कौन सा है ये तीन अर्थात बारह और पंद्रह का सबसे बड़ा साजा गुननखंड और इसे हम कहते हैं महत्तम महत्तम समाप वर्तक यानि हाइस्ट पॉमन फैक्टर एच सी एफ तो यह कितना हो गया सबसे बड़ा जो समाप वर्तक होता है उसे महत्तम समाप वर्तक कहते हैं तो यहाँ बारह और पंद्रह का महत्तम समाप वर्तक हो गया तीन अब कुछ प्रस्ण जो अभ्यास के प्रस्ण दिये हुए है हमें आसा है कि आप इसे इसकी सहायता से बना लेंगे गुननखंड पेड़ यानि गुननखंड को हम पेड़ की रूप में किस तरह से परदर्शित करते हैं इसके लिए एक उधारन लेते हैं अठारा का तो अठारा को एक गुननखंड हो जाएगा ये दो और यहां नौ अब ये दो का और गुननखंड होगा नहीं होगा लेकिन नौ का और होगा ये क्या होगा तीन और तीन इसी तरह से अभी हम इसको दूसरे तरह से भी कर सकते हैं 18 का यहां 3 और 6 तो 3 का और गुनन खंड नहीं होगा लेकिन 6 का होगा 2 और 3 इस तरह से आप आगे और कितने हो सकते हैं आप खुद से इसे प्रयास करें और बनाएं आसा है कि आज जो टॉपिक लिए गए गुनन खंड यानी अपवर्तक फिर साजा गुनन खंड यानी समापवर्तक यह आपको काफी समझ में आ गया होगा अब आपके पुष्टक में जो अभ्यास के प्रश्ण दिये हुए हैं इन प्रश्णों को आप खुद से बनाएं कहीं दिक्कत होती है तो आपने सिक्षक से संपर्ख करें धन्यवाद